हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे और आपके इस चैनल में। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप विदाउट CSC ID और साथ में बैंक BC के भी आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं। आधार सेंटर के लिए Online Apply स्टार्ट हो चुका है। ऐसे में अगर आप विदाउट CSC ID और बैंक BC के आधार सेंटर ओपन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में आप लोग कंप्लीट बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार से आधार सेंटर के लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे, कौन सी डॉक्यूमेंट की रिक्वायर्ड होगी और यहाँ पर आप सभी को कितना पेमेंट करना होगा, सारी जानकारी इस वीडियो में आप लोग को मिल जाएगा। तो वीडियो को आप जरूर लास्ट तक देखिएगा। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें एंड साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर यहाँ पर बात की जाए कि आप Aadhaar center without CSC ID और बैंक BC के ओपन करेंगे, वो है आप यहाँ पर से यूटीआई के थ्रू से विदाउट बैंक BC और CSC के भी आप यहाँ पर आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं। यूटीआई के बारे में बहुत सारे लोगों को पता होगा कि पैन कार्ड का सर्विसेज को प्रोवाइड करवाती थी। यूटीआई आप सभी को बता दें कि एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंपनी है जहाँ पर आप सभी को बहुत सारी सर्विसेज को प्रोवाइड की जाती है। सबसे पहले पैन कार्ड का सर्विसेज एंड यहाँ पर पैन कार्ड का सर्विसेज साथ में इसका जो भी mutual fund distribution, medical bill processing and साथ में यहाँ पर जो आईटी का सर्विसेज होते हैं वो साथ में UTI services, infrastructure services and यहाँ पर आरएनटी सर्विसेज और आधार सर्विसेज आप यहाँ पर से देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ आयुष्मान का भी सर्विसेज यहाँ पर से प्रोवाइड की जाती है। तो आधार सर्विसेज को यहाँ पर से न्यू ही ऐड किया गया है जहाँ पर से आप आधार सेंटर यूटीआई के माध्यम से ले सकते हैं। इसका और भी इंफॉर्मेशन डिटेल जानने के लिए क्लिक टू विजिट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर से क्लिक टू विजिट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो जो भी आप यहाँ पर यूटीआई के माध्यम से आधार सेंटर ओपन करेंगे उसमें जो भी आप लोग को इंक्लूड फाइव सर्विसेज दी जाएगी एंड इसका चार्जेस भी यहाँ पर से मेंशन किया गया है। जैसे कि सबसे पहले आप सभी को आ जाता है कि आप किसी भी व्यक्ति को आधार कार्ड बनाते हैं या फिर किसी भी बच्चे को आप आधार कार्ड बनाते हैं तो आप सभी को यहाँ पर फ्री रहेगा, यानी कि कोई भी चार्जेस आप लोग को यहाँ पर से पेमेंट नहीं करना होगा। एंड साथ में यहाँ पर से अगर मैंडेटरी बायोमेट्रिक अपडेट करते हैं यानी कि डेमोग्राफी अपडेट, तो भी यहाँ पर आप सभी को बिल्कुल ही फ्री रहेगा, यानी कोई भी चार्ज यहाँ पर से पेमेंट नहीं करना होगा। इसके साथ अगर किसी भी व्यक्ति को फुल बायोमेट्रिक अपडेट करते हैं विदाउट डेमोग्राफी अपडेट तो यहाँ पर आप सभी को हंड्रेड रुपये पेमेंट करना होगा। एंड इसके साथ यहाँ पर से जो भी ओनली डेमोग्राफी अपडेट करते तो पचास रुपये पेमेंट करना होगा। एंड साथ में ई आधार डाउनलोड करते हैं तो यहाँ पर तीस रुपये पेमेंट करना होगा। तो ये आप सभी को यहाँ पर से यूटीआई के माध्यम से आधार सेंटर ओपन करते तो इसका आप लोग को सर्विसेज एंड यहाँ पर आप सभी को इतना चार्जेस यानी कि प्रत्येक सर्विस के लिए यहाँ पर से पेमेंट करना होगा। तो चलिए बात करते हैं इसमें आप लोग को किस प्रकार से यूज़र आईडी और पासवर्ड के लिए आप यानी आधार सेंटर के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। इससे पहले आप सभी जान लें कि आधार सेंटर ओपन करने से पहले आप एक बार चेक लें आधार सेंटर लोकेटर के ऑप्शन में क्लिक करके जो भी आपके नियरेस्ट में इसे आधार सेंटर ओपन हुए हैं या फिर जो भी आपके नियरेस्ट सिटी में इसका यहाँ पर से जो भी आधार सेंटर का ऑफिस होगा वो आप यहाँ पर से एक बार विजिट कर लें, यानी कि वहाँ से आप इन्फॉर्मेशन को चेक कर सकते हैं, या फिर आप देख सकते हैं कि जो भी आपके नियरेस्ट में यहाँ पर से कितने यूटीआई का ऑफिस है जो कि आप यहाँ पर से आधार के लिए काम किया जाता है। तो यहाँ पर आप लोग अपने जो भी नियरेस्ट है उसको आप यहाँ पर से सेलेक्ट करके जान सकते हैं। एंड चलिए बात करते हैं कि आप लोग को यहाँ पर से आधार सेंटर ओपन करने के लिए सबसे पहले मैंडेटरी एक सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो है आधार ऑपरेटर या फिर आधार सुपरवाइज़र सर्टिफिकेट। ये सर्टिफिकेट आप यहाँ पर ऑनलाइन ही आप लोग को यहाँ पर किसी भी तरह से आप लोग को इस सर्टिफिकेट को बना लेना है। एंड इसके बाद आप यहाँ पर से इस सर्विस के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। तो इसके लिए आप सभी को बता दें कि आप सभी के पास आधार सुपरवाइज़र या फिर आधार ऑपरेटर का सर्टिफिकेट अगर आप लोग के पास है देन आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। आप सभी को बता दें कि जो भी यूटीआई के माध्यम से आधार सेंटर ओपन करने के लिए कोई भी ऑनलाइन आवेदन का प्रोसेस नहीं है, तो आप इसका आधार सेंटर लेने के लिए सिंपली से आप लोग को एक स्टेप को फॉलो करना हो, जिसके लिए कॉन्टैक्ट अस के ऑप्शन में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर से अदर इंक्वायरीज़ के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो भी आप लोग को यहाँ पर से इंक्वायरी आ जाएगा, जहाँ पर से जो भी आपके नियरेस्ट में है, जैसे कि इसका यूटीआई का हेड ऑफिस, वो आप लोग को यहाँ पर से देखने को मिलेगा। जो भी आपके नियरेस्ट है उसको आप सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पर आप सभी का उनका जो भी कॉन्टैक्ट नंबर और साथ में ईमेल आईडी और साथ में इसका जो भी एड्रेस है वो आप लोग को देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप सभी को तीन ऑप्शन दिया जाता है। पहला होता है कि आप कॉलिंग के माध्यम से आप कांटेक्ट कर सकते हैं आधार सेंटर ओपन करने के लिए। दूसरा है आप यहाँ पर से मेल कर सकते हैं एंड तीसरा है आप सभी को यूटीआई का हेड ऑफिस में आप विजिट कर सकते हैं, जहाँ पर आप आधार सेंटर के लिए डॉक्यूमेंट को सबमिट करेंगे। देन उसके बाद आप लोग को प्रोसेसिंग में दे दिया जाएगा, जिसके बाद विद इन फिफ्टीन डे के अंदर ही आप लोग को आधार सेंटर दे दिया जाएगा, जिसके बाद आप आधार सेंटर ओपन करके आप इसमें काम कर सकते हैं। अगर बात इसमें आती है कि अगर आप आधार सेंटर ओपन करते हैं तो कितना आप लोग को टोटल खर्च आएगा, जिसके लिए आप सभी को बता दें यूटीआई के माध्यम से कोई भी ऑफिशियल यहाँ पर से मेंशन नहीं किया गया है चार्जेस के लिए, लेकिन यहाँ पर जो भी होगा चार्जेस वो आप लोग को आने के ऑफिस को विजिट करने के बाद ही पता चलेगा कि आप लोग को कितना चार्जेस यूटीआई के थ्रू आधार सेंटर ओपन करने के लिए पेमेंट करना पड़ेगा। तो कुछ इस तरह से आप विदाउट CSC ID और बैंक BC के भी आप आधार सेंटर ओपन कर सकते हैं। तो आई होप अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा एंड साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। अगर इससे रिलेटेड अगर आप लोग के पास कोई भी क्वेरी है देन आप comment कर सकते हैं, जिसका रिप्लाई आप लोग को इंस्टेंट मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।